आज भी दोस्तों इंट्राडे करने के लिए आप सभी के लिए बेस्ट से बेस्ट स्टॉक्स लेके आया हूँ मार्केट में ट्रेड करने के लिए। इंट्राडे में भी आपका बेस्ट पिक होगा दोस्तों अगर आप ये वाले स्टॉक्स लेके चलेंगे जो मैं आपको आगे चल के वीडियो में देने वाला हूँ। जैसे ही हर वीडियो में बताता हूँ, आज भी आरएसआई लेवल्स पे ही हम लोग काम करेंगे और आरएसआई लेवल्स पे ही हम लोग ट्रेड करेंगे दोस्तों लाइव मार्केट में। और हर बार के जैसा आज के वीडियो में बोल रहा हूँ दोस्तों, बुक पेन लेके बैठ जाइए, स्ट्रैटेजी, लेवल्स, एंट्री, एग्जिट पूरे आपको समझ में आ जाएंगे मेरे वीडियो में। आप लिख लीजिए मार्केट में ट्रेड करने के लिए। लेवल्स एंड टारगेट्स निकाला हूं दोस्तों वेडनेसडे 18 नवंबर 2020 के लिए। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। अपना पहला स्टॉक है दोस्तों एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस। ये 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट है। आपको भी कल लाइव मार्केट में 15 मिनट्स का इंट्राडे कैंडल चार्ट लगा के ही चलना होगा। आज जो मैं एनालिसिस करने वाला हूँ दोस्तों, आप उससे सीख भी सकते हैं कि एनालिसिस कैसे करें इंट्राडे के अंदर और एग्जिट एंड एंट्री पॉइंट भी कैसे हम लोग प्रिडिक्ट करें, आपको डिटेल ही समझा दूंगा। और एक बात दोस्तों, इसके अंदर ये जो गैप अप में ओपनिंग देखने को मिली, आ, हमें ये जो गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, स्टॉक ये पूरा का पूरा रिकवरी करके चलेगा। और जो कंसोलिडेशन लेवल 60 टू 40 लेके चल रहा था, आरएसआई में भी देखिए ये 60 लेवल है और ये 40 लेवल कंसोलिडेशन लेके चल रहा था, वैसे ही इसके अंदर हमें अप मूव देखने को मिला है। और एक बात दोस्तों, कभी भी आप सभी को क्या बताऊं, अगर आप सेलिंग पोजीशन ले रहे हैं तो अपर ट्रेंड लाइन में ओवरबॉट जोन में आप सेलिंग पोजीशन लेके 5 रुपीज़ का कौन से भी स्टॉक के अंदर जिसमें प्राइस मूवमेंट होता है 14 टू 27 रुपीज़ का जो भी स्टॉक का प्राइस मूवमेंट होता है उसके अंदर आप ज़बरदस्त सेलिंग पोजीशन में अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। हर वक्त हर वीडियो में बना बताते रहता हूं और आज के वीडियो में भी यही बता रहा हूं। देखिए आपको एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस में लेना है, डायरेक्ट बता रहा हूं दोस्तों, सेलिंग पोजीशन। सेलिंग पोजीशन किधर लेना है आपको, 865 लेवल पे लेना है, क्योंकि ऑलरेडी 165 ओवरबॉट जोन हो गया। अगर रिवर्सल जाता हुआ दिखा, 60 मिड रेंज ट्रेड करता हुआ दिखा, आपको इधर ही 5 रुपीज़ का प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। अगर आप इंट्राडे के अंदर 55 लेवल आरएसआई का 55 लेवल लेके चलना चाह रहे हैं तो आपको 12 रुपीज़ का इंट्राडे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा। पर मैं 12 रुपीज़ का प्रॉफिट बुकिंग कभी भी किसी को रिस्क उठाने के बारे में नहीं बोलता हूँ। तो आप 5 टू 7 रुपीज़ का 5 टू 7 रुपीज़ का प्रॉफिट बुकिंग करते हुए चलिए। यानी कल लाइव मार्केट में स्टॉक रिवर्सल जाता हुआ दिखा तो आप 858 या 857 सडन फॉल किधर भी होगा आपको ये दो लेवल्स लाइव मार्केट में देखने को मिलेंगी दोस्तों कल इंट्राडे के अंदर। अब ज़्यादातर डाउट ये भी होगा अगर ये यहाँ से बढ़ने लगा तो हम लोग क्या करें, अब यहाँ तो हाथ धो के बैठना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों कुछ हाथ धो के बैठना नहीं पड़ेगा, इसके अंदर अप ट्रेंड जाता हुआ दिखा। आप धीरे से देखिए, धीरे से समझिए, इसके अंदर इंट्राडे में एट रुपीज़ के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चलनी होगी आप सभी को, क्योंकि ऑलरेडी एट थर्टी लेवल से बढ़ा हुआ है स्टॉक। पिछले दो दिन से भी देख सकते हैं हम लोग, बस रैली ही रैली, अप ट्रेंड रैली ही मार्केट में देखने को मिल रही है। ये लेवल एट फोर्टी से लेके एट सिक्सटी टू पूरा का पूरा ट्वेंटी टू रुपीज़ का प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला। इससे ज़्यादा भी वीकली के अंदर आगे जाने बढ़ा तो थर्टी रुपीज़ का ही फाइनल प्रॉफिट बुकिंग देगा। उसके हिसाब से एट रुपीज़ के हिसाब से भी एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे तो एट सेवेंटी का होगा। तो ओवरऑल एवरेज आपका eight, eight sixty five, eight sixty five आपका ओवरऑल एवरेज बनेगा। अगर आप नीचे लेवल से ऊपर जा रहे हैं, अगर आप एट सिक्सटी फाइव पे सेलिंग पोजीशन लगा रहे हैं, स्टॉक ऊपर जाता हुआ एट सेवेंटी थ्री पे ओवरऑल एवरेज मेंटेन कर रहे हैं, तो एट सिक्सटी एट पॉइंट फिफ्टी पैसा या एट सिक्सटी नाइन का ओवरऑल एवरेज बनेगा। और यहाँ से भी रिवर्सल जाता हुआ दिखा, आप डबल से ट्रिपल प्रॉफिट बुक कर सकते हैं दोस्तों। तो आपको इसमें सेलिंग पोजीशन लेनी है कल लाइव मार्केट में एट सिक्सटी फाइव, इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है एट सेवेंटी थ्री। आपको अगर यहाँ से ऊपर नहीं गया, एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन नहीं हुआ तो एट फिफ्टी एट पे एग्जिट करना है। एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन हुआ तो एट सिक्सटी फाइव पे ही आपको एग्जिट करना है दोस्तों। हमारा दूसरा स्टॉक है दोस्तों Bandhan bank limited. Bandhan bank limited ही क्यों निकाला हूँ, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइस मूवमेंट से आगे बढ़ रहा है स्टॉक वहां तक ही रिकवरी ले रहा है, यानी इसके अंदर कंसोलिडेशन नहीं, कंसोलिडेशन लेवल नहीं बन रहे हैं और ये एग्जैक्ट जो प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वही एग्जैक्ट प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अगर रिवर्सल जाता हुआ 40 बॉटम ट्रेंड लाइन पकड़ा तो आपको इसके अंदर 345 लेवल्स इंट्राडे में देखने को मिलेंगी। आपको इसमें भी ही, इसमें भी स्टार्टिंग में सेलिंग पोजीशन लेके ही मार्केट में ट्रेड करनी है। सेम टू सेम पिछले बार का तो एट रुपीज़ का हो गया, इसके अंदर सेवन रुपीज़ के हिसाब से आपको एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है। और स्टॉक में अप ट्रेंड हमें कहाँ से देखने को मिली दोस्तों, हमें देखने को मिली 300 लेवल के पास। यह अभी तक स्टॉक ब्रेकआउट नहीं हुआ है, स्टॉक के अंदर रिवर्सल रिकवरी देखने को नहीं मिल रही है। अगर हम लोग एक्सपायरी के दिन भी इसके अंदर सेलिंग पोजीशन लगा लेंगे तो इसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा और कल के दिन भी हमें इसके अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगा दोस्तों। आपको इसके अंदर सेलिंग पोजीशन लेके चलना है 356 लेवल के पास, एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करनी है सेवन रुपीज़ के हिसाब, हिसाब से, यानी थ्री 63 लेवल के पास आपको एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करनी है। अगर आप एग्जिट होना चाहते हैं तो इंट्राडे के अंदर 347 और 345 दो टारगेट लेके चलिए। दोस्तों पहले ही आपको बता चुका हूँ, बुक पेन लेके बैठ जाइए, लेवल स्ट्रैटेजीज लिख लीजिए स्टॉक में ट्रेड करने के लिए और बेस्ट सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिस मत करिए दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी 60 पे ट्रेड कर रहा है। आगे बढ़ता हुआ दिखा सेवन रुपीज़ के हिसाब से हमारा एवरेज स्ट्रैटेजी जो हो जाएगा और रिवर्सल आता हुआ फिर से 62 और 55 mid range of RSI trade करने लगा बंधन बैंक लिमिटेड। आप सभी को जो मैं लेवल्स बता रहा हूँ थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी, सॉरी दोस्तों, थ्री फोर्टी एट, थ्री फोर्टी सेवन और थ्री फोर्टी फाइव पूरे के पूरे लेवल देखने को मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं तो इसके अंदर फाइव रुपीज़ के हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग करिए, टेन रुपीज़ का तो प्रॉफिट मैं आपको इंट्राडे में बंधन बैंक में बता रहा हूं दोस्तों। आगे बढ़ते हुए एवरेज स्ट्रैटेजी भी मेंटेन हुआ तो आप सभी को प्रॉफिट बुकिंग होगा और यहाँ से ही रिवर्सल जाने लगा कंटिन्यूसली, यहाँ पे भी आपको प्रॉफिट बुकिंग होगा दोस्तों। ऑलरेडी बॉटम ट्रेंड लाइन जाना स्टार्ट हो गया है स्टॉक, तो चांस मिस मत करिए, अपॉर्चुनिटी मिस मत करिए, इसे ट्रेड ले लीजिए इसे कल लाइव मार्केट में।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
हमारा तीसरा है दोस्तों stock Axis bank limited. Axis bank limited के अंदर एंट्री आपको तो समझ में आ जा रही होगी कैंडल चार्ट देखते ही। देखिए कैंडल चार्ट के अंदर अप ट्रेंड रैली कहाँ से देखने को मिली, 500 लेवल के पास देखने को मिली। मेरी रिसेंटली वीडियोस में आप सभी को मैंने एक्सपायरी के दिन बता दिया था कि इसके अंदर सेलिंग पोजीशन लेके चलिए, मार्केट अच्छा वॉलेटिलिटी के साथ ट्रेड होते हुए दिखेगा, आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। उस दिन का हमारा स्टॉक बहुत बढ़िया विथ डबल प्रॉफिट देके चला है दोस्तों। मैं प्रूफ देने के लिए भी रेडी हूँ, आप मेरा एक्सपायरी डेट का देख सकते हैं। Candle chart analysis and best price movement कहकर मैंने वीडियो अपलोड कर दिया था। और एक बात, इसके अंदर ही आपको आरएसआई में भी लेवल डिफरेंस होते हुए देखने को मिले। और एक बात दोस्तों देखिए, और एक बात और एक बात बोलकर मैं तीन चार बातें बता देता हूं, तो आपको बोर लग रहा है तो मुझे माफ़ कर दीजिए दोस्तों। और इसके अंदर जो रैली देखने को मिली ये एक्सपायरी तक 100 से 200% दोस्तों रिवर्सल में रिकवरी देके ही छोड़ेगा। अगर ये बॉटम जाता हुआ 40 पकड़े, बॉटम जाता हुआ आरएसआई 50 फाइव लेवल पकड़े तो दोस्तों ध्यान से देखिए, ये लेवल पकड़ता हुआ दिखे आप सभी को इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग 615 तक रिवर्सल में देखने को मिलेगी और 600 लेवल भी पकड़ेगा अगर ये बॉटम ट्रेंड लाइन जाने लगा। तो अपॉर्चुनिटी मिस मत करिए, इसका आप option trading and future trading भी कर सकते हैं। क्यों मैं इसके अंदर रिस्क उठाने के लिए बोल रहा हूँ दोस्तों, रिस्क है तो इसके ऐसा बताया जाता है मूवीज में, बस रिस्क है तो इश्क नहीं होता है, बस रिस्क है तो पैनिक ही होता है दोस्तों, इश्क रिस्क से नहीं हो सकता है। तो ये मेरे हिसाब से मेरे अंदाज में बोल रहा हूँ, पर इस आपको थोड़ा गलती लगा तो इसमें भी मुझे माफ़ कर दीजिए। और एक बात, जो इसके अंदर अप ट्रेंड रैली कंटिन्यूसली देखने को मिली, कहाँ से देखने को मिली, 584 लेवल से लेके 629 तक, पूरा 50 रुपीज़ का अप ट्रेंड रैली हमें एक्सिस बैंक के अंदर देखने को मिला। यही एक्सिस बैंक के अंदर रिवर्सल में भी रिकवरी देखने को मिली तो 615 देखने को मिला, कल मिलेगा। कल लाइव मार्केट में अगर आप लेके चलना चाह रहे हैं तो 622 टारगेट लेके चलिए, सेलिंग पोजीशन सेलिंग पोजीशन 632 लेके चलिए और इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है आपको एट रुपीस के हिसाब से एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करना है दोस्तों। इसके अंदर एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करेंगे तो 640 फाइनल लेवल होगा, क्योंकि ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में चल रहा है, इससे आगे तो नहीं बढ़ेगा। रिवर्सल जाता हुआ 622 के अंदर आप सेलिंग पोजीशन के हिसाब से 622 में आप प्रॉफिट बुकिंग चल सकते हैं। सेम एट रुपीज़ का एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, 632 पे सेलिंग पोजीशन ले लीजिए, 622 का टारगेट लगा लीजिए। अगर आप सेफ ट्रेडर हैं तो आप 625 पे भी एग्जिट हो जा सकते हैं दोस्तों।